कि छोटे किसानों की परिशानियों से हर कोई परिचित है कि समय समय पर उनके शर्सक्तिकंड की माग भी उठी है हमारे आधनिया शर्दत पुवार जी और कांग्रेश के बेर हर किसी ने हर सरकार कोर्षी सुधारों की वकालत की है कोई पीशे नहीं है क्योंकि हरे को लगता है कर पाए नहीं कर पाए लग बात है लेकिन होना चाहिए ये बात हरेकी निकली हुई है और आज नहीं जब भी जो जहांते समने की हुई है और सरद्रावजी ने तो अभी एक बयान भी दिया कि मैं सुधारों के पक्ष में हूँ ठीक है पद्ददी के समयन में में सवाल है लेकि सुधारों का विरोध ने किया है और इसलिए मैं समझता हूँ कि हमें इस विशे में हमारे साथी सिमान सिंधिया जी ने बहुत यह अच्छे डंग से कई पहलूओं पर इस कानून को लेकर के यहां पर यह सारी बाते पिछले देवदशक से लगातार चलते हैं हर फ़र्म में चली ऐसा नहीं है कि कोई हमारे समय की सोच बहुत ही बढ़िया थी मैं भी दावा नहीं कर सकता हूं कि हमारे समय की सोच बढ़िया है दस साल के बाद कोई नहीं सोच आहीं नहीं सकते हैं यह समाज जीवन परिवर्तर सिन हो जो ठीक लगा चलो चले आगे सुधार करेंगे नई चीजों को जोड़ेंगे यही तो प्रगति का रास्ता होता है जी रुकावटे डाले से प्रगति कहां होती है जी और इसलिए लेकिन मैं हरान हूं अचानक यूटन ले लिया भै ऐसा क्यों ठीक है आप आंदोलन के मुद् लेकिन साथ-साथ किसानों को भी कहते हैं कि भाई बढ़ला बहुत जरूरी है बहुत साल हो गए अब नई चीजों को लेना पड़ेगा तो देश आगे बढ़ता है लेकिन अब मुझे लगता है कि राजलीत इतनी हावी हो जाती है कि अपने ही विचार शूर जाते हैं लेक वो मेरी बात माने आना माने मन मनसेंग ची की तु बात जूरूर मानेंगे There are other rigidities because of the whole marketing regime set up in the 1930s which prevent our farmers from selling their produce where they get the highest rate of return It is our intention to remove, it is our intention to remove all those handicaps which come in the way of India realizing its vast potential as one large common market ये आदर्ण्य मनमोन सिंग्जी का आदर्ण्य मनमोन सिंग्जी ने किसान को उपज बेचने की आजादी दिलाने भारत को एक क्रिशी बजार दिलाने के शमन में अपना इरादा व्यक्त किया था और वो कामंकर रहे हैं और मुझे आप लोगों को घर्व होना चाहिए कि देखे मनमोन सिंगी ने कहा था वो मोधी को करना पड़ रहा है घर्व किजिए प्रीज प्रीज और मजा ये है कि जो लोग पॉलिटिकल बायान बाजी करते हैं उचल उचल करके उनके राज्यों में भी जब उनको मुकाविल आ है इसी में से आधा अधूरा कुछन कुछ किया ही किया है हर किसी ने यहां जो विरोध में दल है उनकी भी जहां सरकारे हैं वहां आधा अधूरा कुछन कुछ तो किया कि उनको भी मालूम है रास्ते कर दास्तों तो यह है और मैंने देखा इस चर्चा में लोग का जो स्पिरिट है उस पर किसी कि देश्टा नहीं है शिका जिका ठीक नहीं ता जल्दी कर दिया इसको नहीं पूछा यह रहता है वो तो परिवार में शादी होती है तो भी फूफ झाल